हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका शिक्षा एफएम के यूट्यूब चैनल पे। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि जो स्टूडेंट ntt या Dsssb बोर्ड दिल्ली में जो ntt फीमेल की और मेल की वैकेंसी जो आई हुई है उसके लिए तैयारी करना चाहता है तो सबसे पहले इस चैनल को आपने सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है, ताकि आने वाली वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। जिस तरीके से आपको आपने स्क्रीन पे देखना है कि सबसे पहला जो कॉलम है वो जनरल अवेयरेंस का है, दूसरा जो कॉलम है वो रीजनिंग एबिलिटी का है। ये जो सब्जेक्ट है ये चाहे हम बात कर लेते हैं कोई भी पंजाब का पेपर है उसमें भी आता है और जो अदर स्टेट के जितने भी पेपर है उसमें भी आता है। चाहे हम बात कर लें Dsssb बोर्ड की, उसमें भी 20 नंबर की रीजनिंग आएगी, और बात कर लें चंडीगढ़ की, ये जो मैं आपको पेपर पैटर्न दिखा रहा हूं ये चंडीगढ़ का है, ठीक है ना। इसमें 150 मार्क्स का जो है वो पेपर वो आएगा। सबसे पहले आपने देखना है जनरल अवेयरेंस, इसमें क्या है, इसमें कौन सा पैटर्न आएगा, इसमें करंट अफेयर आएगी। उसके बाद हम बात कर लेते हैं reasoning ability and arithmetic, but वैसे इसमें हो सकता है वो डाटा इंटरप्रिटेशन भी डाल दे, बट मैथ का जो सेक्शन है वो अलग से 8 नंबर पे दिया हुआ है, उस पर भी अपने चार विचार करेंगे। सोशल साइंस जो है वो हमारे प्रियंका मैडम करवा रहे हैं, और ICT information and communication technology जो है वो हमारे पवल मैडम तुम्हारे को अपने इस यूट्यूब चैनल पे करवा रहे हैं। आज मैं आप, आपके सामने जो लेके आया हूँ वो लेके आया हूँ रीजनिंग का एक चैप्टर जिसका नाम है ओड वन आउट वन, ठीक है। तो मैं आपको पहला ही टॉपिक जो है समझाने की कोशिश करूंगा, ओड वन आउट। इसको वैसे क्लासिफिकेशन भी बोलते हैं, ठीक है भाई। इसको क्या बोलते हैं, इसको क्लासिफिकेशन भी बोलते हैं। आप बोलोगे सर इस चैप्टर की हमें समझ में नहीं आई, ये पहला ही चैप्टर मैं आपको करवाने की, समझाने की जो है वो कोशिश कर रहा हूं। क्या टॉपिक है, सबसे पहले तो आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है, ये तो मैंने आपको बता ही दिया। हाँ जी, तो इसके बाद हम बात करते हैं ओड वन आउट। जैसे कि आप सबको पता है, आपको इस तरीके से चार क्वेश्चन दे देंगे और चार ऑप्शन दे देंगे एक क्वेश्चन के, जिसमें से आपको ये तय करना है कि इसमें हम क्या आंसर देंगे। तो सबसे पहले आपने ये देखना है कि इसमें से ओड कौन है, इसमें से अलग कौन है, ठीक है। तो आप देखिए सबसे पहले, ठीक है भाई, तो आपने ये देखना है, देखो भाई 1 6 2 और 9, यानी कि क्या मैं इसको 2 और 6 8 और 1 9, यानी कि क्या मैं इसको जोड़ कर लूं इसका, जोड़ कर लूं तो नौ बनता है, इसका मतलब ये नौ बनता है, चलो कोई बात नहीं। सात और तीन नहीं, ये देखो ये सात और तीन दस होते हैं वैसे, बट ये देखो चार और तीन सात और दो नौ, ये भी नौ बन रहा है। इसके आगे देखो पांच और तीन आठ बनता है, ये भी सही है। ये देखो आठ और तीन ग्यारह और एक बारह, यहाँ बारह बनना चाहिए, यहाँ बन कितना रहा है, यहाँ बन रहा है चार। इसका मतलब ये ऑप्शन जो है और सब सेम है, ये डिफरेंट है, तो हमारा जो आंसर है वो कौन सा आ जाएगा, डी ऑप्शन आ जाएगा इसी सवाल में। इस तरीके से आपको जो है एक या दो सवाल आपको इस चैप्टर में देखने को मिलेंगे। दुनिया का कोई एग्जाम हो, इस जो पेपर में है ऐसे एक सवाल जो है वो रीजनिंग का अगर सिलेबस लिखा हुआ है तो ये सवाल पक्का आएगा। ज़रूरी नहीं है कि इस तरीके से ही सवाल आए, आपको ऐसे भी आ सकता है कि find odd one out one या क्लासिफिकेशन, चंडीगढ़, जयपुर, अजमेर या फिर आपको बोल देगा पटना। अब आपको बोलेगा बताइए इसमें से कौन ओड है, ओड का मतलब डिफरेंट है। तो आपने देखा है चंडीगढ़ पंजाब और हरियाणा की राजधानी है, जयपुर राजस्थान की है, बिहार की पटना है, अजमेर जो है वो राजस्थान का एक शहर है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना। मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, इसी तरीके के साथ साथ इसी तरीके के साथ साथ आपको कल को इस तरीके का भी क्वेश्चन जो है वो एग्जामिनर पूछ सकता है। क्या क्वेश्चन पूछ सकता है कल को आपको इस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताइए बताइए 46, ठीक है, 78, ठीक है भाई। तो इस तरीके भी से भी आपको क्वेश्चन पूछ सकता है। और जो है कोई भी आपको दे दे, जैसे कि मान लो, या फिर आपको दे दे कि बताओ फिफ्टी नाइन, फोर्टी नाइन दे दे, चलो इनमें से बताओ कौन सा नंबर ओड है, ठीक है, किस क्या लॉजिक लगा रखा है, सॉरी, ठीक है। तो आपने ये देखना है कि 46 अगर आपको तीन ही ऑप्शन दे दे और आपको बोले बताओ इसमें से कौन ओड कौन है, या फिर नन ऑफ the above, चौथा ऑप्शन आपको ये दे दे, तो आपको ये लॉजिक लगाना है कि हो सकता है कि ये ह्यूमन, ह्यूमन का मतलब क्या है, आदमी के अंदर 46 क्रोमोसोम होते हैं, 23 क्रोमोसोम मां से आते हैं और 23 क्रोमोसोम से आते हैं, यानी कि टोटल क्रोमोसोम।
78 डॉग में क्रोमोसोम होते हैं, 49 किसी में नहीं होते, इसका मतलब हमारा आंसर 49। तो इस तरीके से मैं आपको जस्ट एक एग्जांपल से समझाने की, बताने की कोशिश है कि इस टाइप से जो क्वेश्चन है वो एग्जाम में पूछ सकते। हमारा दूसरा सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, दूसरे सवाल में इसने क्या बोला है कि 73, 107, 47, 97 और 231, इसमें से बताइए कौन सा ओड है, कौन सा डिफरेंट है, ये आपको बताना है। ठीक है भाई, तो आप देखिए 73, 70 जो 73 मार्क नंबर है, ये सिर्फ ये क्या है, प्राइम नंबर, ठीक है ना, या तो ये खुद से भाग होगा या फिर वन से होगा। उसी तरह से 107 है, उसी तरह से सतानवे है, उसी तरह से सैंतालीस है और 231, 231 देखो 231 तीन से भाग होता है ना, सात या इक्कीस, दो सात या इक्कीस, इसका मतलब क्या है कि ये प्राइम नंबर नहीं है, इसका मतलब हमारा आंसर क्या आ गया, ई ऑप्शन हमारा इस सवाल का राइट आंसर। ठीक है भाई, तो इस तरीके से आपको सवाल वहां सोचने पड़ेंगे। जो भी स्टूडेंट सिस्टमेटिकली तरीके से ntt चंडीगढ़ की और Dsssb बोर्ड की तैयारी करना चाहता है, मैं उनको बता देना चाहता हूं कि गूगल प्ले स्टोर से जैसे ही वो shikshafm टाइप करेंगे, हमारा इस तरीके से ऐप आपको दिख जाएगा, इसको आप इंस्टॉल कर लीजिए। अगर जिनके पास आईफोन है वो L C F D H code जो है कैपिटल लेटर में टाइप कर दो, ताकि हमारा जो ऐप है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो सभी स्टूडेंट को मैं यही समझाने की गुजारिश जो है वो कर रहा हूँ। अगला सवाल, अगला सवाल हमारा तीसरा सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। ठीक है, और इसके ऊपर क्या लॉजिक लग रहा है, सबसे पहले तो आपने ये सोचना है कि इसमें क्या लॉजिक जो है वो लग रहा है। हाँ जी, तो सबसे पहले आप देखो क्या लॉजिक जो है वो लग रहा है। तो पहला लॉजिक तो अपने प्राइम नंबर वाला देख लो, प्राइम नंबर वाला नंबर देख लो, तेरह ठीक है प्राइम नंबर है, उनतीस ठीक है प्राइम नंबर है, बीस चार पे भी भाग होता है, पांच पे भी होता है, इसका मतलब प्राइम नंबर वाला जो खेल है वो खत्म हो गया। प्राइम नंबर वाला तो केस लगा ही गया नहीं, क्योंकि ये देखो ये भी चार पे भाग हो रहा है, दो पे भाग हो रहा है, ठीक है ना। अब आपने को देखना क्या है, तेरह कैसे आया, यानी कि मैं आपको बोलूं, मैं आपको ये समझाऊं कि, कि अगर मैं बात करूं दो कैसे आया, ये देखो दो का स्क्वायर कितना होता है, दो प्लस चार, यानी कि चार प्लस चार आठ होता है, ऐसे सोच सकते हैं। मैं आपको क्या बताना चाहता हूं, जैसे कि ये देखो तीन का स्क्वायर नौ, नौ प्लस चार तेरह, ठीक है। अब देखो चार का स्क्वायर कितना होता है, चार का स्क्वायर सोलह प्लस चार बीस, पांच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस प्लस चार उनतीस, और ये देखो ये इसने क्या बढ़ना था, छः का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस प्लस चार चालीस बढ़ना था, यहाँ है कितना अठतीस है, तो इसका मतलब यही हमारा क्या है, ओड है, ये डिफरेंट है। इसका मतलब क्या है कि हमारा जो आंसर है वो आंसर नंबर सी है इस सवाल का, अठतीस नंबर, जो कि कोई भी लॉजिक जो है वो नहीं लगता। ठीक है भाई, इसी के साथ ही हम बात करते हैं अपने फोर्थ नंबर सवाल। फोर्थ नंबर सवाल बहुत आसान सवाल है, ये भी प्राइम नंबर है, ये भी प्राइम नंबर है, ये भी प्राइम नंबर है, ये प्राइम नंबर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि देखो आप तीन के टेबल में, तीन के टेबल में क्या कट सकता है ये देखो, तीन दूनी छः, दो और नौ तिया सत्ताईस, यानी कि उनतीस के टेबल पे ये भाग जा रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि राइट ऑप्शन हमारा क्या आ गया, इसका राइट ऑप्शन आ गया एट्टी। तो इस तरीके से आपको जो है वो मिलेगा। जो स्टूडेंट, मैं किसकी तैयारी करवा रहा हूँ, सारे बच्चे देखो मैं किसकी तैयारी करवा रहा हूँ आपको, जो स्टूडेंट ntt में इस सेक्शन की तैयारी करवा रहा हूँ, ये पंद्रह नंबर का काम आएगा आपको रीजनिंग का, ठीक है। ये जो है वो आपको पंद्रह नंबर का काम आएगा, यानी कि तीस मार्क्स तो आपके मैथ रीजनिंग के हो गए डेढ़ सौ में से, ठीक है। और उसके बाद आपने ये तय करना है, देखो मैथ रीजनिंग से आपके तीस मार्क्स है, और ध्यान दो जनरल साइंस पंद्रह नंबर की और सोशल साइंस जीके भी पंद्रह नंबर की और पंद्रह मार्क्स की करंट, यानी कि पैंतालीस नंबर का काम जो है वो आपका पचहत्तर नंबर का जो काम है वो आपका मैथ रीजनिंग और इनसे ही है जीके से। इंग्लिश भी दस नंबरों की, पंजाबी भी दस नंबरों की, ये तीस मार्क्स आपके भी हैं। तो आपको मैं ये बताना समझाना चाहता हूँ भी ये भी सेक्शन उतना ही ज़रूरी है, ये भी उतना ही ज़रूरी है, ये भी उतना ही ज़रूरी है। सारे सेक्शन जो है इस, इस पैटर्न में बहुत ज़रूरी है। आप इस चैनल के माध्यम से हमसे जुड़े रहोगे तो आपको बहुत सी बातें मैं जो बताता रहूँगा, ठीक है भाई, ठीक है ना। पांचवें क्वेश्चन की हमारा जो पांचवा क्वेश्चन है किस प्रकार से, तो सबसे पहले तो आपने ये देखना है इसमें क्या लॉजिक लग रहा है। तो आप ये देख रहे होंगे कि ये देखो ये सात बनता है, ये भी सात बन रहा है, ये नौ बन रहा है, ये भी नौ बन रहा है।
ठीक है, ये नौ बन रहा है और ये भी नौ बन रहा है, ये भी नौ बन रहा है टोटल, ये भी नौ बन रहा है, और ये कितना बन रहा है, ये छह बन रहा है और ये पांच बन रहा है। इसका मतलब क्या है कि हो सकता है अपना डी आंसर आए, ठीक है, हो सकता है हमारा जो है वो डी आंसर आए, ठीक है। इसका मतलब क्या है, ये हमारा आंसर मान लो एक बार, ठीक है। बट आपको मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, अगर वो कल को आपको एग्जामिनर ऐसे बोले कि डिफरेंस देख लो, इसका डिफरेंस नौ, इनका डिफरेंस छः और तीन नौ, इसका भी डिफरेंस नौ और इसका डिफरेंस नौ नहीं है, इसका मतलब यही राइट आंसर है। दो दो तरीके से भी लॉजिक जो क्या समझे, समझ आ गई ना। तो इसी तरीके से मैं आपको बताना समझाना ये चाहता हूँ, पहले लॉजिक लगा के हमने देखना है कि ये लॉजिक किस तरीके से जो है वो लग रहा है या जो है वो नहीं लग रहा, ठीक है। अगला सवाल, अगला सवाल में देखो, सबसे पहले आपने ये तय करना है, सबसे पहले ऐसा कभी भी सवाल आ जाए ओड वन आउट वन का, तो आपने देखना क्या है, आपने ये देखना है कि आपको ऐसे लग रहा है कि पिचासी, आठ और पांच तेरह, छह और तीन नौ और एक दस, ये दस बन रहे हैं, ये तेरह बन रहे हैं, ये तीन बन रहे हैं टोटल, ये नौ बन रहे हैं। इसका मतलब जोड़ने वाला तो लॉजिक अपना बन ही नहीं रहा, ठीक है। अब आपके दिमाग में एक बात आई होगी कि आपको जो सत्रह के टेबल है वो बड़ा अच्छी तरीके से आता है, सत्रह पांचे पिचासी और सत्रह सत्रह को पांच से गुणा करोगे तो पिचासी और सत्रह को छह से गुणा करोगे तो एक सौ नहीं अपने जो है वो आठ सात छपंजा है ना, आठ सात छपंजा पाँच, आठ और पाँच तेरह, यानी कि एक सौ छत्तीस होते हैं। चौंतीस, सत्रह दूनी चौंतीस और सत्रह पाँच पिचासी, यानी कि डिफरेंस तीन का आ गया ना। ये देखो डिफरेंस जो है वो तीन का आ गया ना। सत्रह छीके एक सौ दो और सत्रह नाया एक सौ तिरपन, डिफरेंस तीन का आ गया ना। उसी तरीके से ये देखो, ये तो सत्रह के टेबल में जा ही नहीं रहा, इसका मतलब ओड ओड जो आंसर है वो कौन सा है, वो हमारे पास है ऑप्शन डी, ठीक है भाई। तो इस तरीके से आपको कई सवाल जो है वो पूछे जाएंगे, ठीक है ना, ठीक है। कुछ सवाल जो है इस तरीके से भी आएंगे जो कि बहुत ही आसान हो। ये देखो इसने अब क्या किया है, चौबीस और बयालीस, इसको पहले लिख दिया उसको बाद में लिख दिया, इसको पहले लिख दिया उसको बाद में लिख दिया, इसको पहले लिख दिया इसको बाद में लिखना था। ये देखो ये यहाँ पे जो है इस तरीके से आपको कई सवाल आएंगे, यानी कि इसका राइट ऑप्शन क्या आएगा, बी, ओड वन आउट, यानी कि इनके अंदर ओड नंबर आपको देखना।
अपना एट्थ सवाल, आज का एट्थ सवाल नंबर है आपका। देखो भाई, पूछा क्या गया है, ये दो का स्क्वायर है, ये छह का स्क्वायर है, ये चार का स्क्वायर है, ये एक का स्क्वायर एक ही होता है, दो का स्क्वायर चार होता है। इसका मतलब जो ओड नंबर है वो हमारे पास दो, ठीक है। तो सबसे पहले देखते ही आंसर नहीं देना, सबसे पहले आपको क्या करना है, ध्यान देना है कि किस तरीके से हमने सवाल जो है वो पूछे गए हैं, ठीक है। हाँ जी, अगला सवाल देखो भाई, अब अगले सवाल में क्या बोला है, देखो ये भी नौ बन रहा है, ये भी नौ बन रहा है, ये नौ बन रहा है, ये तेरह बन रहा है, ये आठ बन रहा है, ये सात बन रहा है। ये तो लॉजिक फेल है, ठीक है ना, ये लॉजिक सही नहीं है। बट देखना है कोई प्राइम नंबर वाला बन सकता है, नहीं बन सकता। छत्तीस का डबल किया इसने, ये देखो दो का गुना किया, इसका दो का गुना ये हो नहीं रहा, कोई बात नहीं, ये तो गलत है, ये तो हो ही नहीं रहा ना। ये देखो इसको डबल करोगे अड़तालीस, इसको डबल करोगे चौंतीस, इसका मतलब ये दोनों ऑप्शन राइट ऑप्शन है, ठीक है ना, यानी कि यही जो है वो हमारा राइट ऑप्शन है इस सवाल का। और तो ये सब कैलकुलेशन जो है वो सही बिठा रहा है, ये जो आंसर है हमारा ये गलत है। तो इस तरीके से सवाल जो है वो आपसे पूछ। अगला सवाल हमारा जो दस नंबर सवाल है वो देखिए। तो सबसे पहले ये देखो, इनका डिफरेंस देखो तीन है, इसका डिफरेंस तीन है, ठीक है भाई, इसका डिफरेंस देखो कितना है, तीन है, इसका डिफरेंस कितना है, दो है, इसका मतलब राइट ऑप्शन क्या आ गया, ठीक है भाई। तो इसका राइट ऑप्शन क्या आ गया हमारे पास, डी ऑप्शन जो है वो हमारा राइट ऑप्शन। तो मैं आपको पढ़ा रहा हूं क्लासिफिकेशन, पहला ही रीजनिंग का टॉपिक करवा रहा हूं क्लासिफिकेशन, उसका एमसीक्यू करवा रहा हूं, ठीक है। इस तरीके से ही आपको जो है वो परेशानी बिल्कुल नहीं होगी और आप जो है वो अच्छे मार्क्स जो है पेपर में। हाँ जी, अगला सवाल देखो भाई, क्या सवाल है इस, इसके अंदर देखो क्या ओड, ओड क्या चीज। तो सबसे पहले तो आपने ये देखना है भी एक और नौ दस और एक ग्यारह, ये ग्यारह बन रहा है, ये सोलह बन रहा है, वो दो ही बन रहा है टोटल, और ये चार और चार आठ बन रहा है। कोई लॉजिक बन रहा है, नहीं बन रहा। अब आप मुझे बोलोगे कि सर अब ये और ये इवन ओड है, ये इवन है, ठीक है, ये भी नहीं बढ़ रहा।
अब आप एक बात देखो, दो सौ ग्यारह, ये ग्यारह का क्यूब है, ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस ग्यारह तेरह इकतीस। मैं इसीलिए आपको बता रहा हूं कि सबसे पहले आपका ये होमवर्क होना चाहिए कि दो से लेके तीस तक आपको टेबल याद होनी चाहिए, ठीक है। दो से लेके तीस तक आपको स्क्वायर याद होने चाहिए और कम से कम दो से लेके बीस तक आपको क्यूब याद होने चाहिए। जैसे मैं आपको बोलूं पंद्रह का क्यूब कितना है, तो आपने तुरंत बोलना चाहिए सर तैतीस पचहत्तर। बोलो हाँ, मेरी बात समझ है। मैं आपको बोलूं तेरह का क्यूब कितना होना चाहिए, तो आपने बोलना चाहिए इक्कीस सतानवे। मैं आपको नौ का क्यूब पूछूं तो आपने पूछना चाहिए, बोलना चाहिए सात सौ उनतीस। ये कंपीट देखो भाई, पढ़ना पड़ेगा आप। चंडीगढ़ में रहना बहुत मुश्किल है, चंडीगढ़ में नौकरी करना बहुत आनंदित है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया लाइफस्टाइल जो है वो आपकी बन जाएगी, और ख़ास करके ntt, ठीक है, बहुत छुट्टियां जो है वो आती हैं क्योंकि प्री प्राइमरी की पोस्ट है। तो मैं आपको इसी तरीके से मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, करनी ही पड़ेगी, करनी ही। तो राइट ऑप्शन आपका ये बन गया, क्योंकि तेरह का ग्यारह का क्यूब है ये, ये किसी का भी क्यूब नहीं है, एक सौ इक्यानवे किसी का भी क्यूब नहीं है, एक ही क्यूब है तेरह इकतीस, वही हमारा जो है वो राइट आंसर है भाई। समझ आ गई। <clears throat> अगला सवाल, अगले सवाल में क्या है देखो भाई, अगले सवाल में क्या चीज है, ये देखो, इसका डबल किया, आठ का डबल किया और एक माइनस किया, पंद्रह है ना। पच्चीस का डबल किया, पचास, पचास में से एक माइनस किया, उनंजा आना चाहिए, यानी कि ये लॉजिक तो अपना लग ही नहीं रहा। चलो भाई अब अगला देखो, ये किसका है, दो का स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार है, ये तो किसी का ही नहीं है। ये देखो, ये सात का स्क्वायर उनंजा और ये आठ का स्क्वायर चौसठ, ये पांच का स्क्वायर पच्चीस, ये छह का स्क्वायर, ये नौ का स्क्वायर और ये दस का स्क्वायर। इसका मतलब ये किसी दोनों के स्क्वायर नहीं है। समझ आ गई? तो आपको समझ आ गई कि तीन तो एक जैसे हैं और ये एक जैसे है नहीं, तो इसका मतलब हमारा आंसर क्या आ गया, यही आ गया आठ स्लैश पंद्रह। ठीक है भाई, आपने हमारा पढ़ाने का तरीका देख ही लिया है। अपना नाम यहाँ लिख देना है, मोबाइल नंबर लिख देने हैं आपने, ठीक है। एग्ज़ाम, जैसे आपने ntt की तैयारी करनी है, एग्जाम सिटी कौन से से बिलोंग करते हो, जैसे मान लो मैं मानसा से बिलोंग करता हूँ, तो ये मानसा आपने लिख के बयासी आठ अठासी छिहत्तर दो सौ पे आपने क्या करना है, व्हाट्सएप कर देना, ताकि हम आपको ग्रुप में ऐड करें। ठीक है भाई, हाँ जी। अगला सवाल देखो।
तो सबसे पहले आपने देखना, क्या देखना है, उन्नीस का स्केयर, उन्नीस का स्केयर तीन सौ इकसठ, छब्बीस का स्केयर सात सौ छिहत्तर, सत्ताईस का स्केयर सात सौ उनतीस और बत्तीस का स्केयर एक हजार चौबीस होता है। ये देखो मेरे को याद है ना, तो यही राइट ऑप्शन बन गया। तो मैं आपको क्या बताना चाहता हूं, इस तरीके से आपको क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में आएंगे तो आपको स्क्वायर रूट भी याद रखना पड़ेगा, क्यूब भी याद रखना पड़ेगा, स्क्वायर भी याद रखना पड़ेगा, सब कुछ ही आपको याद रखना पड़ेगा। ठीक है जी, हाँ जी। अगला सवाल देखो, अगले सवाल में क्या लिखा है, चौदह और ये देखो ये टोटल कितना हो गया पांच, ये हो गया सात, ये हो गया चौदह, ये हो गया सोलह, ये हो गया ग्यारह और ये हो गया दस, ये हो गया आठ और ये हो गया दो और तीन बारह। इनका डिफरेंस चार है, इनका डिफरेंस एक है, इनका डिफरेंस दो है, इनका डिफरेंस दो है। ऐसे तो कभी हो ही नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि तीनों सेम होने चाहिए, एक ही कोई डिफरेंट हो। ठीक है, बिल्कुल सही है। अब इसका हम क्या करें, तो हमने ये देखना है, ये तय करना है कि इसका मतलब क्या है। ध्यान दो, मेरी बात समझने की कोशिश करो। इसको क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं, सात इंटू दो चौदह और आठ इंटू दो। ये देखो भाई सात इंटू ग्यारह और ये कितना है आठ इंटू ग्यारह, ऐसे लिख सकता हूं। हाँ जी, ये सात इंटू आठ और ये आठ इंटू आठ, ठीक है भाई, यही हो गया ना। अब क्या इसको मैं क्या लिख सकता हूं, ये सात इंटू किस किसके साथ गुणा करें, यानी कि यही ओड है, और तो पेयर बन रहे हैं, ये तो पेयर बन ही नहीं, ठीक है ना। तो इसी तरीके से आपको कई सवाल जो है वो पूछे जाए। ठीक है, अपना पंद्रहवां सवाल जो है वो बताया गया है। क्या देखा, इसका डिफरेंस आठ है, इसका डिफरेंस आठ है, इसका डिफरेंस आठ है, इसका डिफरेंस आठ नहीं है, इसका मतलब यही तीन सिमिलर हैं, एक जो है वो सिमिलर नहीं, ठीक है ना। तो इस तरीके से कई क्वेश्चन जो है वो आपको पूछे जाएंगे, ठीक है ना। तो सभी स्टूडेंट को मैं यही समझाने की, बताने की कोशिश जो है वो कर रहा हूँ कि ये हमारा जो है वो एप्लीकेशन है। अगर कोई बच्चा ऐप अभी तक ऐप जो हमारी डाउनलोड नहीं की है तो उसको ज़रूर डाउनलोड कर लें। सिस्टमेटिकली तरीके से पढ़ने के लिए आपने मेरा पढ़ाने का तरीका जो है वो देखिए, ठीक है। इस तरीके से हमारे टीचर आपको रेगुलर जो मेहनत कर रहे हैं। अगर कोई इंक्वायरी है तो इस नंबर पे आपने ज़रूर बयासी आठ अठासी छिहत्तर दो सौ। Thank you. Download Shiksha FM app, ठीक है जी। मिलते हैं हम फिर अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।